स्वागत है आपका all India Anganwadi news channel में। दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप सच्ची खबरें पाना चाहते हैं दोस्तों, आंगनबाड़ी की हो या अन्य कोई खबरें, तो दोस्तों यहां से चैनल को अपने सब्सक्राइब कर लें और अपनी नोटिफिकेशन बेल भी दोस्तों ऑन कर लें ताकि आपको हर अपडेट। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का all India Anganwadi news channel की सच्ची खबरों में। आपको बता दूं, जहां पे आंगनबाड़ी बहनों को ना तो नमक रोटी नसीब होती है, वहीं दूसरी तरफ जो बाल विकास सेवा एवं पुष्टाहार विभाग के निदेशालय में अधिकारियों का ये जो कारनामा है उसको आज हम दिखाने जा रहे हैं। आप लोगों से विनती है कि इस भ्रष्टाचारी के सिस्टम में इस खबरों को आप लोग शेयर करें, जोरदार तरीके से शेयर करें। व्हाट्सएप, फेसबुक, हर जगह हर एक बहन को शेयर करना चाहिए जो भी वीडियो देख रहा है, क्योंकि आंगनबाड़ी बहनों की भर्ती हो या प्रमोशन की बातें हो, दस दस साल हो जाते हैं, कभी कुछ नहीं होता है, लेकिन ये निदेशालय में बैठे अधिकारी बाबू सब मलाई चाट रहे हैं। और यहाँ पे आप देख रहे हैं, अब आज हम इस घोटाले के बारे में सब कुछ जानकारी बताने वाले हैं। जो खबरें मीडिया में चर्चाओं में आ रही हैं उन खबरों को आप लोगों तक मैं पहुंचाना चाहता हूं, अवगत करवाना चाहता हूं। तो विनती है आप सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देंगे। विनती है, क्योंकि इस वीडियो को पता होना चाहिए, हर एक बहन के पास पहुंच जाना चाहिए और हर एक अधिकारियों को भी इसका अंदाजा लग जाना चाहिए कि जो गलत काम कर रहे हैं कि बहनों को पता ही नहीं होता है, उनके लिए सरकार के पास में ना तो बजट होता है ना कुछ होता है, लेकिन इनके लिए बिना भर्ती आए, बिना प्रमोशन हुए ये लोग प्रमोशन कर लेते हैं और बैठ करके अच्छा खासा रकम वसूल लेते हैं। तो ये सभी जो इनका कारनामे हैं, इनके काले कारनामे, उनको आज उजागर किया जाएगा अपने चैनल के इस वीडियो के माध्यम से। आप लोगों से विनती है वीडियो को जितना हो सके शेयर करें ताकि ये आवाज़ हर एक बहन, हर एक यूनियन की बहन तक पहुंचनी चाहिए और उन्हें भी पता होना चाहिए कि क्या हो रहा है हम बहनों के साथ में। जनता के लिए सरकारें तो बहुत कुछ कहती हैं, लेकिन ऐसे भ्रष्ट अधिकारियों पर अब कार्रवाई कराने का काम आ चुका है, क्योंकि निदेशालय में आंगनबाड़ियों के मानदेय की बातें हों तो चार चार छह छह महीने बहनें इंतजार करती हैं, दो दो महीने बाद में उनका पेमेंट आता है। रही बात उन लोगों की ये घोटालों की, तो घोटाले वो करते चले जाते हैं। यहाँ पे बातें निकल के आ रहे, बिना पद व नियम के ही डीपीओ को जो है ऐपीएम के पद पर जो है बनाकर लुटा रहे हैं खजाना। जितना कोष है और आंगनबाड़ी बहनों के लिए स्मार्टफोन दिए गए उसमें दो सौ रुपए निकालने के लिए नहीं बचे, कहां से आएंगे? क्योंकि जो बजट आता है उसमें वो लोग बिना प्रमोशन किए, यानी कि प्रमोशन के लिए सरकार कहती नहीं, फिर भी चुपचाप प्रमोशन कर लेते हैं ये भ्रष्टाचार में लिप्त अधिकारी, और उसके बाद में अच्छी खासी पोस्ट की सैलरी उठाते रहते हैं। यहाँ पे आज इस चीज का सुधीर सिंह जी हैं, सुधीर कुमार सिंह जी, उन्होंने ये चीज को न्यूज़पेपर वगैरह के माध्यम से जो है प्रिंट मीडिया में निकाला है सब कुछ, तो उन चीज़ों को आप लोग बल दीजिए, इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। मैं आप लोगों से बार बार वही रिक्वेस्ट कर रहा हूं। और एक बार और कहना चाहूंगा कि अपने चैनल पर अगर आप अभी तक नहीं जुड़े हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं इसलिए नहीं कहता कि हमें यहाँ पे सब्सक्राइबर बढ़ेंगे, सब्सक्राइबर तो लाखों की संख्या में बहनें जिनको भरोसा है वो जुड़ी हुई हैं। बहुत से ऐसे लोग हैं जो जब से चैनल खुला है तब से जुड़े हुए हैं। लेकिन एक बात कहना चाहूँगा, सच्ची खबरें एकमात्र और आंगनबाड़ी बहनों के हित के लिए लड़ाई कहें या कुछ भी कहें, हर एक सच्चाई की खबर यूट्यूब चैनल पर आपको सिर्फ और सिर्फ all India Anganwadi news channel पर मिलेगी। बाकी आप किसी चैनल पर चले जाइए, आप लोगों को गुमराह करने के लिए वो लोग बैठे रहते हैं, कहीं झूठी भर्ती की खबर देते रहते हैं तो कहीं कुछ। यहाँ पे इस भ्रष्टाचारी में लिप्त अधिकारियों के ऊपर जो बातें निकल के आ रही हैं उनके बारे में हम देखना चाहेंगे। यहाँ पे लिखा जिला कार्यक्रम अधिकारियों को अपर परियोजना जो प्रबंधक पद पर दे दी है तैनाती, बताइए, और ये सब कुछ गैर विभागीय तरीके से हो रहा है। इन अधिकारियों की ऐपीएम पद पर तैनाती हो गई है। जो जानकारी निकल के आ रही है उसको ध्यान से देखना और अच्छे से समझना क्या चीजें सम, जो सोसाइटी समाज में हमारे आ रही, सोसाइटी में आ रही हैं। आंतरिक जो लेखा परीक्षा की विशेष जांच में दर्जनों लिपिकों को अनियमित तरीके से प्रमोशन देने के मामले में अभी कोई कार्रवाई भी नहीं हुई कि बाल विकास सेवा एवं पुष्टाहार, जिसको आईसीडीएस विभाग बोलते हैं, निदेशालय में बिना पद के ही अपर परियोजना प्रबंधक ऐपीएम के पद पर तैनाती दिए जाने का मामला सामने आया है। आप लोग देख रहे हैं, हमारी आंगनबाड़ी बहनें रोज पूछती रहती हैं कि भाई जी भर्ती कब आएंगी, भर्ती कब आएंगी आंगनबाड़ी की, हमारा प्रमोशन कब होगा। दस दस साल से सेवा में है, कोई पंद्रह पंद्रह साल की बहनें हो चुकी हैं, प्रमोशन की उनके चांस तक नहीं मिले, कैसे प्रमोशन होगा। जिनका प्रमोशन होना है उनका करते नहीं है और अधिकारी अपने उच्च लेवल पर प्रमोशन धड़ाधड़ बिना विभाग के आदेश के अनुसार गलत रूप से कर लेते हैं और फिर अच्छे खासे सैलरी उठाते रहते हैं, उस पद का लाभ लेते हैं। हमारी बहनों को कुछ नहीं मिलता। तो बहनें हमारी नमक रोटी तक नसीब नहीं हो रही है, लेकिन बाबू वहां पे मलाई बैठ करके काट रहे हैं। तो कैसे इस भ्रष्टाचारी सिस्टम में आवाज उठेगी बहनों की और कैसे न्याय मिलेगा। आप लोगों से विनती और गुहार है कि वीडियो को शेयर करें, जितना शेयर करेंगे उतनी आवाज दूर तक जाएगी और तभी इस भ्रष्टाचारी सिस्टम में सोशल मीडिया की ताकत दिखाई देगी और अधिकारियों पर लगाम भी लगेगी। यहाँ पे एक बात और कहना चाहूंगा, मुख्यालय में ना पद है ना सेवा, ना ना ही नियमावली में ही ऐपीएम पद का कोई प्रावधान है, फिर भी जिला कार्यक्रम अधिकारियों डीपीओ को ऐपीएम का पदनाम देने के साथ ही उन्हें मोटी तनख्वाह व सुविधा देकर सरकारी खजाने का पैसा लुटाया जा रहा है। देख रहे हैं, बहनों को इसका अंदाजा ही नहीं लगेगा, न जिंदगी में कभी वो जान पाएंगी। चैनल पर जुड़ी हैं बहनें तो हर एक खबर हर एक सच्चाई पहुंचाते रहता हूं जितना मुझसे हो सकता है। बाकी आप लोग कमेंट जरूर किया करें, मुझे समय अगर नहीं मिल पाता है तो जब भी समय मिलता है एक दो दिन में मैं आप लोगों की कमेंट जरूर पढ़ता हूं, लाइक करता हूं। आप लोग कमेंट जरूर किया करें, अपनी राय दिया करें, अपनी समस्याएं बताया करें, ताकि ये वीडियो वायरल होते हैं, सरकार प्रशासन मीडिया के पास में जब जाते हैं तो वहाँ पर पता चले कि बहनों की क्या समस्या है, क्या क्या उनके साथ में गलत कार्य हो रहे हैं। तो सबूत के तौर पर ये चीज़ें रखी रहें आने वाले समय के लिए। यहाँ पे और लिखा है, आईसीडीएस निदेशालय में निदेशक समेत कुल उनतालीस पद ही स्वीकृत हैं।
इनमें अपर परियोजना प्रबंधक नाम का कोई पद है ही नहीं। बताइए, पद है नहीं वो, फिर भी उस पद का नाम दे करके और मोटी तनख्वाह उस पद के हिसाब से वो लोग विभाग के लूट रहे हैं। तो आप लोग देख रहे हैं, फिर भी पिछले 10 साल से अधिक समय में कई अधिकारियों को मुख्यालय पर अपर परियोजना प्रबंधक का पदनाम देकर तैनात किया गया है, जबकि उनका मूल पद जिला कार्यक्रम अधिकारी डीपीओ है। और अलबत्ता मुख्यालय में उपनिदेशक के सात पद जो जरूर सृजित हैं, जिनमें सिर्फ एक पद ही भरा है, छह पद खाली हैं। सबसे बड़ा सवाल यह है कि जब मुख्यालय स्तर पर, यहाँ पे देख लीजिए लिखा हुआ है, मुख्यालय स्तर पर परियोजनाओं का संचालन होता ही नहीं है, तो मुख्यालय में अपर परियोजना प्रबंधक पद का औचित्य क्या है? हैरानी की बात यह है कि लंबे समय से आईसीडीएस मुख्यालय में प्रमोशन, नियुक्तियां व पोषाहार वितरण से संबंधित मामलों में अनियमितता व जो घालमेल का खेल चल रहा है, लेकिन ना तो किसी सरकार ने इसे रोकने की जहमत उठाई और ना ही शासन में बैठे नौकरशाहों ने ही इस पर ध्यान दिया। कभी कोई मामला सामने आया तो उसे दबाने का ही प्रयास किया गया। आज भी ये वीडियो अगर बना है तो बहुत से लोग शेयर नहीं करेंगे, तो कारण यही रहेगा कि आप लोग वीडियो को या आवाज़ को दबाने का ही प्रयास कर रहे हैं। अन्यथा जो लोग चाहते हैं ये भ्रष्टाचारी खत्म हो, बहनों को न्याय मिले, बहनों को उनके काम के हिसाब से पैसा मिले, जो बजट उनके लिए आता है वो उनको मिलना चाहिए, ना कि बाबू लोग बैठ करके वहाँ पे मलाई चाट रहे हैं। तो इन चीज़ों को समझिए। मैं बार बार कहना चाहता हूँ, यहाँ पे अगर किसी चीज़ को लेकर के अच्छी और सच्ची खबरें यहाँ पे दी जाती हैं तो आप लोग उसको शेयर जरूर किया करें। निदेशक से जवाब भी मांगा गया है, ये भी बात आप सोच लीजिए, इसमें कार्रवाई भी हुई है थोड़ी बहुत, उसे आप लोगों तक बताते हैं। अब शासन स्तर से आईसीडीएस के निदेशक से इस मामले में जवाब तलब किया गया है। विभाग के विशेष सचिव गया प्रसाद ने पत्र भेजकर निदेशक से पूछा है कि मुख्यालय पर अपर परियोजना अधिकारी को किस नियम के तहत तैनात किया गया है और उनको जो कार्य सौंपे गए हैं उसका प्रावधान सेवा नियमावली में है या नहीं, इसके वेतन आदि के भुगतान किस नियम के तहत किए जा रहे हैं। तो ये सब चीजें वहां पे मांगी गई हैं। इन अधिकारियों की एपीएस पद पर तैनाती हुई है। यहाँ पे और देख लीजिए लिखा है, फिलहाल चार डीपीओ कल्पना पांडे जी हैं, सत्यवती सरोज हैं और यहाँ पे एक नाम यहाँ पे कटा हुआ है जिसकी वजह से नहीं समझ में आएगा कि क्या है, और कोई यादव जी हैं और लिली सिंह मुख्यालय में ऐपीएम के पद पर काम कर रही हैं और अलका रानी भी ऐपीएम पद पर तैनात थी, लेकिन पिछले सप्ताह ही उन्होंने स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति वीआरएस ले ली है और उनको वीआरएस की भी जो है डीपीओ के पद से ही दे दी गई है और दो बार हाई कोर्ट से जो है खारिज हो चुकी है याचिका, ये भी समझ लीजिए, दो बार हाई कोर्ट से याचिका भी खारिज हो चुकी है। जो अनियमित तरीके से ऐपीएम का पदनाम लेकर नौकरी करने वाली अधिकारी सरकार की मंजूरी नहीं मिलने पर ऐपीएम का पदनाम देने के लिए दो बार हाईकोर्ट में भी याचिका दायर कर चुकी है। दोनों बार हाईकोर्ट ने यह कहते हुए उनकी याचिका खारिज कर दी कि यह मामला सरकार का है, इसीलिए वह अपनी मांग सरकार से ही करे। ऐपीएम पदनामधारी कल्पना पांडे की ओर से दायर पहली याचिका दो में खारिज हो चुकी थी, जबकि दूसरी याचिका एक सप्ताह पहले ही अभी खारिज हुई है। तो इन चीज़ों को समझिए। मुख्यालय में ये है उनतीस जो उनतालीस पद हैं स्वीकृत, यहाँ पे स्वीकृत हैं वो आप लोग समझ लीजिए। मात्र ये ये आप यहाँ पे जो उनतालीस पद हैं इन्हीं के बारे में सब कुछ है। एक तो निदेशक का पद, फिर अपर निदेशक प्रशासन स्तर पर या संयुक्त निदेशक प्रशासन, और अपर निदेशक वित्त वगैरह और, और संयुक्त निदेशक विधि वगैरह, उपनिदेशक हैं, सहायक निदेशक हैं और संपरीक्षा अधिकारी हैं, और वैयक्तिक तो जो सहायक हैं, और अधीक्षक ग्रेड दो है, वित्त एवं लेखाधिकारी हैं, लेखाकार हैं, सहायक लेखाकार, ये इतने पद हैं जो बता रहा हूँ, इतने स्वीकृत हैं, यानी कि ये कानूनी है। बाकी के जो अभी एक पद बताया जिसको लेकर के चर्चाएं हो रही हैं, गलत तरीके से एक तरह से प्रमोशन कर दिया जाए, वो गैर कानूनी पद बताया जा रहा है। वरिष्ठ सहायक है, वरिष्ठ संपरीक्षक है और संपरीक्षक है, विधि सहायक है, शोध अधिकारी है, आशुलिपिक है और आशुलिपिक कनिष्ठ है, कंप्यूटर ऑपरेटर है, चालक है। ये वहाँ पे निदेशालय वगैरह में स्तर पर इतने आप लोगों को पद देखने को मिलेंगे। तो ये आंगनबाड़ी उत्तर प्रदेश को लेकर के बहनों, ये जो मैंने आवाज़ लगाई है, क्या आप लोग अपनी पूरी जिम्मेदारी निभाएंगे? इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करेंगे, ये आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। हर एक बहन कमेंट करके बताए जो भी अभी वीडियो देख रही है कि उन्होंने शेयर किया है, क्योंकि इससे पता चलेगा लोगों को भी जो कमेंट देखेंगे कि हाँ हर बहन ने वीडियो शेयर किया, उसके बाद में कमेंट भी किया कि हमने वीडियो शेयर किया है। तो बहुत बहुत धन्यवाद होगा आपका, क्योंकि इस भ्रष्टाचारी में हमारी बहनों को न्याय नहीं मिल पाता है और आवाज़ लग नहीं पाती है, क्योंकि बड़े बड़े न्यूज़ चैनल कभी इन चीज़ों को दिखाते नहीं हैं, उनको पैसों से मतलब होता है। लेकिन यहाँ पे all India Anganwadi news channel सिर्फ आंगनबाड़ी बहनों की भलाई के लिए आवाज़ उठाता रहता है। हर एक यूनियन की बहनें साथ में हैं और हर एक यूनियन की बहनों को भी समझना चाहिए यहाँ पे क्या-क्या सब कुछ चल रहा है। और मेरे इस वीडियो को आप लोग शेयर जरूर करें। ये सिर्फ मेरा वीडियो नहीं है, all India Anganwadi news channel मैं हमेशा कहता हूँ परिवार है, यहाँ पे सब बहनें जुड़ी हुई हैं। और मैं फिर कहता हूँ, बहुत से लोग कहते रहते हैं कि यहाँ पे झूठी खबरें होती है, लेकिन वो वही लोग होते हैं, मैं कहना चाहूँगा, जो यूट्यूबर हैं, जो खुद फर्जी की खबरें देते हैं और उनको अब परेशानी होने लगी, क्योंकि अब उनको बहनों को पता हो गया, लाखों बहनों को, कि सच्ची खबरें सिर्फ ऑल इंडिया पर मिलेंगी, तो बाकी के चैनल हम क्यों देखें। तो इन चीज़ों को लेकर के बहुत से लोग परेशान घूम रहे हैं जो फर्जी की गुमराह करते रहते थे। एक ना एक दिन ऐसे लोगों को सबक जरूर मिलेगा और बहनें हमारी वो समझेंगी कि सच्चाई कहाँ पे मिल रही है। और ये आवाज़ जो लगाई गई है अधिकारियों की भ्रष्टाचारी को लेकर के, मैं उम्मीद करता हूं हर एक बहन इस वीडियो को अभी तक शेयर कर दिया होगा, नहीं किया तो अब जाकर के शेयर कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद बहनों, मिलेंगे फिर आपको शाम की बड़ी खबरों में।